Hello and welcome to Padhre classes. एक बार फिर से आप सभी प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों का हार्दिक स्वागत किया जाता है अपने पढ़रे के प्लेटफॉर्म पर। How are you all? Raman Mehra, Abhinav Singh, Navneet, Kriti, good evening to all. बच्चे छः दिखा रहा है, कमेंट है चार बच्चों के, लाइक एक के भी नहीं है, क्या बात, सब नाराज हो? हाँ भाई नाराज हो गए सब? Good evening Abhimanyu. Topic पढ़ रहे थे magnetic effect of electric current, continue करेंगे, ठीक है, और कल ये खत्म भी हो जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, किसी बच्चे को कोई डाउट? सबके स्कूल ओपन हो गए इसलिए नहीं आए क्या क्लास में? बता दो भाई किसी बच्चे को कोई डाउट है तो। कल हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड की प्रॉपर्टीज के बारे में जाना, कैसे कैसे बाकी अलग अलग करंट की कॉम्बिनेशंस में आपके मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस की शेपिंग होती है, कैसे हम निकालते हैं फील्ड, कैसे आपकी फील्ड की प्रॉपर्टी होती है, वो हम सबने कल पढ़ा था। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं that is force. Force के बारे में आज डिस्कस करेंगे।
देखो ये सारा चैप्टर अभी आपकी क्लास में टेंथ क्लास तक ये सारा थ्योरेटिकल है। सेम यही चैप्टर आपके ट्वेल्थ क्लास में भी आएगा, जो बच्चा साइंस लेगा यही चैप्टर न्यूमेरिकल के साथ आएगा। इसी चैप्टर में बहुत सारे फॉर्मूले हो जाएंगे, नई नई चीज़ें हो जाएंगी जब आप बड़े हो जाओगे। तो अभी तो छोटे बच्चे हो तो अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी आपको सिर्फ थ्योरेटिकल पढ़ना है। ओके, किसी को कोई डाउट है पिछले वाले में तो क्वेश्चन पूछ सकता है, अदरवाइज मैं आगे बढ़ूं। कोई बता तो दो आंसर। फाइव स्टूडेंट है, कहाँ गए बच्चे? किसी को डाउट नहीं है? प्रवीण आ गया, मासूम आ गया, लेट आ रहे हैं सारे। चलो स्टार्ट करते हैं। अब मैं आपको कुछ एक नया टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ जिसको बोलते हैं force on a conductor, current carrying conductor due to magnetic field, due to magnetic field. करें स्टार्ट? चलो सुनो मेरी बात, अब आ जाओ। आज जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं that is force on a current carrying conductor, carrying conductor, ठीक है, force on current carrying conductor in a magnetic field.
पहले तो इस टॉपिक को पढ़ने से पहले कुछ एक नया टॉपिक पढ़ा रहा हूँ। इसको टॉपिक को आप जाओ भूल, इसको नहीं पढ़ना। आपके एनसीईआरटी में टॉपिक दिया हुआ है ना, force on a current carrying conductor, ठीक है, इन अ मैग्नेटिक फील्ड। इस टॉपिक को आप छोड़ दो, समझ नहीं आता होगा ना, मतलब क्लियर नहीं होता। आज क्लियर करते हैं इसको, आज इस चीज को एकदम क्लियर करते हैं, पूरा एकदम खोल के पढ़ेंगे, ठीक है। So let us discuss. कभी भी सुनना, आपके टेंथ क्लास तक के तो लेवल में ऐसा नहीं है। जब आप बड़े हो जाओगे, बड़े हो जाओगे मतलब बड़े भी मतलब कई बार क्या होता है, कई बार आनाकानी हो जाती है क्वेश्चन टफ बनाने में। आपके मैग्नेटिक फील्ड लाइन को कई बार ऐसे दिखा देंगे, कुछ ऐसे करके ऐसे बना देंगे सिंबल, आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे बना देंगे, या कई बार क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपकी ऐसे बना देंगे, ठीक है। इनका मतलब क्या होता है इन दोनों साइन का, कई बार ऐसा होगा, ठीक है। इन दोनों साइन का अपने आप में एक मतलब है, समझना क्या होता है। इन दोनों साइन का मतलब होता है इनटू the plane. देखो इन दोनों साइन का मतलब होता है, एक का तो होता है मतलब into the plane, into the plane मतलब पेज के अंदर, इनटू the plane, और ये outside the plane, outside the plane. कहीं जगह आपको ऐसे भी लिखा आएगा into the page, outside the page. देखो कैसे, जब भी कोई एरो निकलती है, जब भी कोई बंदे ने ऐसे तीर छोड़ा, जब भी वो एरो निकलती है, जब वो प्लेन से बाहर की तरफ आएगी, तब आपको उसका आगे वाला डॉट दिखेगा ना। भाई कोई एरो आपकी, जैसे ये एरो ये आपको बाहर की तरफ आती हुई दिख रही है, तो इसका आपको सिर्फ डॉट दिख रहा है ना, तो इस डॉट का मतलब है कि कोई चीज पेपर के प्लेन के अंदर से बाहर की तरफ आ रही है। कोई चीज अगर ऐसे क्रॉस कर दिया, इसका मतलब है कोई चीज ऐसे पेपर के अंदर जा रही है। तो मतलब थ्री डायमेंशन में दिखाने का तरीका है कि जैसे मान लो मैंने लिख दिया एक्स एक्स वाई, तो ये तीसरी क्या हो गया आपकी अंदर की तरफ जेड डायमेंशन हो गई, तीस थर्ड डायमेंशन होगी। तो इसके रिप्रेजेंटेशन का तरीका है। तो ये चीज कई बार आपको ना ऐसे आ जाएगी, तो कई बार आप कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो सुनो बच्चों, मैग्नेटिक फील्ड का एक अपना एक फिनोमिना है, सुनना मेरी बात। मैग्नेटिक फील्ड का अपना <coughs> एक फिनोमिना है। क्या फिनोमिना है मैग्नेटिक फील्ड का, सुनना। अगर कोई भी आपका चार्ज, सुनना, कोई भी अगर आपका चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आता है, जैसे मैंने क्रॉस है ना, अब मैंने क्या किया, ऐसे क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड बना दी, एक दो तीन। ये क्या है क्रॉस, ये क्रॉस और कुछ नहीं है, है मैग्नेटिक फील्ड। क्या भाई इस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है। कैसे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रही है प्लेन के, मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रही है प्लेन के। ओके, अगर मैं ऐसे बना दूं डॉट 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 करके, ऐसे डॉट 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 करके ऐसे, इसका मतलब क्या है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर से बाहर आ रही है। अगर साइड वाले बनानी है, कोई एरो बना तो कोई चक्कर ही नहीं इस चीज का, ठीक है। तो कई बार अगर मैंने ऐसा बना दिया, इसका मतलब क्या है कि आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है इनटू the plane, अंदर जा रही है ऐसे, ठीक है। अब मैग्नेटिक फील्ड का एक अपना एक फिनोमिना है, कई बार क्वेश्चन इसके ऊपर आता है एच में, समझ लो मैं आपको सिखा देता हूँ क्वेश्चन करने, साथ साथ करना मेरे साथ आज। मान लो कोई एक चार्ज पार्टिकल है, मान लो कोई एक चार्ज पार्टिकल ये है ना, ये क्यू, ये क्यू, ठीक है। अगर मैंने इसको मैग्नेटिक फील्ड में कोई वेलोसिटी दे दी, वेलोसिटी देने का मतलब इसको मैंने मूव करा दिया किसी डायरेक्शन में। अगर मैंने इस चार्ज पार्टिकल को आपकी मैग्नेटिक फील्ड में मूव करा दिया, कहीं कैसे भी मूव करा सकते हो आप, इधर इधर ऐसे झटका मार के ऊपर नीचे कैसे भी करा दो, मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, इसके ऊपर फोर्स लगाएगी और इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी। मतलब क्या करेगी, कोई ना कोई इसके ऊपर फोर्स लगाएगी, या तो इसको अपनी तरफ खींचेगी या अपने से धक्का मार के दूर भगाएगी, कुछ भी करेगी, लेकिन इसके ऊपर फोर्स लगेगा। इससे क्या होगा, ये चार्ज पार्टिकल आगे जाके या तो ऐसे निकल जाएगा, या आगे जाके ऐसे निकल जाएगा, या क्या पता थ्री डी में ऐसे निकल के आपकी तरफ आ जाए। मतलब मैंने छोड़ा चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में ऐसे, ठीक है, वो या तो ऐसे भी जा सकता है ऊपर, या आपका ऐसे भी जा सकता है, या आपका ऐसे भी जा सकता है, या आपका अंदर की तरफ भी जा सकता है। तो आपसे क्वेश्चन वाला डिमांड करेगा क्या, वो आपको कहेगा कि मैग्नेटिक फील्ड दे देगा कि मैंने मैग्नेटिक फील्ड आपकी नॉर्थ डायरेक्शन में छोड़ दी, ठीक है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड आपकी जा रही है साउथ से नॉर्थ, मैंने आपके चार्ज पार्टिकल को छोड़ा, क्या कहते हैं, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में। बताओ चार्ज पार्टिकल किस साइड जाएगा, into the plane, outside the plane, up down, कहाँ आपका चार्ज पार्टिकल मूव करेगा, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपका डिमांड करता है एग्जामिनर, ये मैग्नेटिक फील्ड का फिनोमिना है, ठीक है। अगर कोई आपसे पूछ ले क्या नाम है इस टाइप के फोर्स का, इसको बोलते हैं लोरेंट्ज़ फोर्स, इसको बोलते हैं लोरेंट्ज़ फोर्स। बड़ी क्लासेस में करोगे, बस नाम याद कर लेना, लोरेंट्ज़ फोर्स बोलते हैं कि कोई भी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कोई चार्ज पार्टिकल को आप वेलोसिटी देके छोड़ते हो तो उसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगेगी, वो उसी पाथ पे नहीं चलेगा, वो अपने आप रास्ता बदल लेगा, ठीक है, वो अपने आप रास्ता बदल लेगा। अब कैसे पता करें कि कैसे हम फोर्स निकालें, कैसे पता करें कहां फोर्स लगेगी, किस डायरेक्शन में जाएगा, तो समझना, जब आपने चार्ज पार्टिकल को छोड़ा जिस डायरेक्शन में, वो डायरेक्शन होगी आपकी शुरुआत वाली, ठीक है। जब आपकी मैग्नेटिक फील्ड लग जाएगी और जहां फोर्स की डायरेक्शन आएगी वहां आपका चार्ज पार्टिकल मूव करेगा। मैं आपको एक एग्जांपल करके दिखाऊंगा, फिर एक आपकी एन सी ई आर टी के अंदर एग्जांपल है वो करके दिखाऊंगा, ठीक है, एंड then and then आपको मैं ये चीज करके दिखाऊंगा। सुनना मेरी बात, देखो कैसे।
तो सुनो, इसके लिए रूल आता है आपका Fleming left hand rule. Fleming left hand rule, थोड़ी सी ड्राइंग बना के देखता हूँ, क्या पता बन जाए। थोड़ा यार हाथ सूज गया, थोड़ा सा ये हाथ सूज गया भाई, हंसना मत, ठीक है। इसको ना मैं आपको लेके दिखाता हूँ। फोर्स आप सब जानते होंगे, फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड, करंट। सुनना, फ्लेमिंग ने इसी टाइप के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपका इस टाइप से कन्वेंशन दी, जिसको बोलते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। ये हाथ टू डी में आपको ऐसा दिख रहा है, थ्री डी में ये हाथ आपको कुछ ऐसा होता है। ये मेरा दोनों हाथ, आपको शायद कैमरे में ये राइट दिख रहा होगा, लेकिन ये लेफ्ट हैंड है मेरा। मैंने अपना लेफ्ट हैंड लिया, ठीक है। कैसे आपको कैमरे में कैसे दिखाऊं, कैमरे में भी अगर आपको लेफ्ट ही दिख रहा है क्या, यहाँ से मेरे को राइट दिख रहा है, अच्छा। ये आपका मैंने हैंड लिया, ठीक है। इसके ये थंब को इधर निकालो, फिंगर को ऐसे निकालो, इसको ऐसे खोल दो। थ्री डी में ये कुछ ऐसे दिखेगा, ऐसे ये थ्री डी में आपको कुछ ऐसे दिखेगा, ठीक है। थंब ये एक ये, तो जैसे थ्री डी में एक्स वाई जेड होता है ना, ऐसे ही आपका तीन एक्सिस पे तीन अलग अलग डायरेक्शन आ जाएंगी। जैसे आपका X Y Z three axis होती हैं, ऐसे ही आपकी मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड कैसे बोलते हैं कि आप क्या करो, फिंगर को बंद करो, थंब को बाहर निकालो, फिंगर को ऊपर निकालो और इसको ऐसे ओपन कर दो। कर दिया। जो थंब है, थंब आपका बताएगा फोर्स की डायरेक्शन, जो आपका ये वाली फिंगर है, नाम मेरे को नहीं पता, ये आपकी बताएगी मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन, और जो ये वाली फिंगर है ये आपकी बताएगी करंट के डायरेक्शन या या फिर वेलोसिटी की। करंट का मतलब क्या है, किस डायरेक्शन में आपका चार्ज मूव कर रहा है। जैसे मैंने लिखा ना यहाँ पे करंट, तो करंट का मतलब किस डायरेक्शन में आपका चार्ज मूव कर रहा है, ठीक है। अब जैसे मान लो ये चार्ज पार्टिकल क्यू है, ठीक है, मैं क्या करता हूँ अपनी तरफ से अब लिख देता हूँ यहाँ पे प्रोटॉन। मैं अपने एक प्रोटॉन को लेके आता हूँ, मैं अपने एक प्रोटॉन को, ये मैं आपका ले एक प्रोटॉन को, प्रोटॉन है आपका ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, ठीक है। इसको मैंने क्या किया, आपका इधर डायरेक्शन में छोड़ दिया। अब बताओ ये प्रोटॉन कैसे मूव करेगा। <laughs> अब ये बताओ क्वेश्चन क्या है, कैसे मूव करेगा, तो समझना।
ये मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई हो रही है, हाँ हो रही है सर। क्या वेलोसिटी दिख गई आपको डायरेक्शन में? दिख गई। तो कहाँ जाएगा ये, ध्यान से देखो, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड को खोलो, मैंने फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड को खोला। करंट क्या होता है? चार्ज के मोशन के डायरेक्शन। करंट क्या होता है? चार्ज के मोशन के डायरेक्शन। तो ये रही चार्ज के मोशन की डायरेक्शन, कहाँ है? प्रोटॉन के डायरेक्शन में। तो प्रोटॉन यूं मूव कर रहे हैं, तो मेरी करंट के डायरेक्शन क्या होगी? ये हो गई, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड अभी ऊपर है, लेकिन पिक्चर में कहाँ है? Into the plane, into the plane है ना, इनटू the plane करो, कर दी। तो मतलब देखो मेरी magnetic field into the plane चलेगी, मेरा करंट इस साइड चला गया, मतलब चार्ज इधर मूव कर रहा। थंब कहाँ है? ऊपर की तरफ। थंब कहाँ है? ऊपर की तरफ, मतलब चार्ज पार्टिकल के ऊपर कहाँ लगेगी फोर्स? ऊपर की तरफ लगेगी, है ना। चार्ज पार्टिकल के ऊपर फोर्स कैसे लगेगी? ऊपर की तरफ लगेगी, मतलब ये चार्ज आगे जाके अपवर्ड मूव करेगा, ये चार्ज आगे जाके आपका अपवर्ड मूव करेगा। तो बस आंसर निकल गया, ठीक है। इसी को दोबारा करके दिखाता हूं। अब आपका इलेक्ट्रॉन लेके आता हूं मैं, ये आपका ले आया इलेक्ट्रॉन, ठीक है, this is your electron, ठीक है। इस इलेक्ट्रॉन को मैंने इधर की तरफ वेलोसिटी दी, इलेक्ट्रॉन को इधर की तरफ वेलोसिटी दी। अब आपको क्या लगेगा, देखो ध्यान से, इलेक्ट्रॉन कहाँ है? इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, है ना। जैसे करंट, करंट की डायरेक्शन क्या है? इधर है, तो इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहे हैं। मैग्नेटिक फील्ड आपकी किधर है? क्रॉस है, अंदर की तरफ है, इधर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लेके चला गया। थंब कहाँ है? अपवर्ड डायरेक्शन में, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? अपवर्ड जाएगा, जो कि आपका सवाल है गलत, जो कि सवाल हो जाएगा गलत। क्यों हो जाएगा समझना। इलेक्ट्रॉन अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो करंट तो अपोजिट डायरेक्शन में होता है। अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है राइट साइड में, लेफ्ट टू राइट, तो करंट तो अपोजिट होता है इलेक्ट्रॉन के, तो करंट कहाँ होगा? करंट कहाँ होगा? ये अपोजिट, तो करंट इधर ना होने के बजाय इधर हो जाएगा। इधर कर दिया मैंने, हैंड को घुमा दिया। अब देखो मैग्नेटिक फील्ड किधर है आपकी? मैग्नेटिक फील्ड अभी अपसाइड है, लेकिन ओरिजिनल कहाँ है? अंदर की तरफ। कर दो अंदर की तरफ, अभी मैं अंदर की तरफ कर गया, देखो मैंने अंदर की तरफ कर दी, ठीक है। मतलब मैग्नेटिक फील्ड वाली लाइन मेरी इनसाइड चलेगी, करंट इधर हो क्या, फोर्स कहाँ है? इधर है, तो फोर्स किधर है? इधर है। ये बात मैंने इलेक्ट्रिसिटी में तुम्हें सिखाई थी कि जो काम इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड में पॉजिटिव चार्ज करेगा, इलेक्ट्रॉन ठीक उल्टा करेगा इसका। तो इलेक्ट्रॉन क्या उल्टा कर रहे हैं? यस कर रहे हैं। पॉजिटिव चार्ज यहाँ जा रहा था, इलेक्ट्रॉन कहाँ जा रहा है? यहाँ जा रहा है। तो अब समझ आया, किसी भी चार्ज के ऊपर आपका मैग्नेटिक फील्ड फोर्स लगाती है। हो गया, समझ आ गई सभी को? अब कल को क्वेश्चन में तुम्हें ऐसा आएगा, अल्फा पार्टिकल के डायरेक्शन यहाँ है, वहां है, फलाना है, ये बताओ डायरेक्शन कहाँ होगी। जैसे अब एक बार आपकी एन सी ई आर टी में ही एग्जांपल है, एन सी ई आर टी में ही एक एग्जांपल है, दिखाता हूँ तुम्हें, बुक में नहीं दिखाता, मतलब क्या है, आप बुक में देखोगे तो आपको मिलेगा। मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपकी इधर जा रही है, इधर जा रही है, इलेक्ट्रॉन आपका कैसे है, <coughs> यह आपकी magnetic field line, magnetic field, ठीक है, और आपका इलेक्ट्रॉन जा रहा है कुछ ऐसे, इलेक्ट्रॉन जा रहा है कुछ ऐसे नीचे की तरफ। तो देखो इलेक्ट्रॉन नीचे की तरफ जा रहा है तो करंट कहाँ जाएगा, ऊपर की तरफ। करंट वाली फिंगर करो ऊपर की तरफ कर दी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर है, तो देखो फोर्स कहाँ है, ये फोर्स कहाँ है, थंब अंदर की तरफ। मतलब ये इलेक्ट्रॉन अगर ऐसे आ रहा है ना, ये इलेक्ट्रॉन ऐसे आ रहा है ऐसे, तो ये अंदर की तरफ चला जाएगा। इलेक्ट्रॉन ऐसे आ रहा है तो अब ये अंदर की तरफ चला जाएगा। तो ये आंसर किसका आएगा, इसका आएगा आंसर इनटू the plane. कर लोगे अब? अब तो कोई दिक्कत कभी नहीं आने वाली मेरे ख्याल से। अब ये इस टाइप का क्वेश्चन कभी भी आपको गलत नहीं होगा। अब ये क्वेश्चन कभी भी आपका गलत नहीं होने वाला। अब एक क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन लिखो सारे बच्चे। एक अल्फा पार्टिकल है, क्वेश्चन लिखो, एक अल्फा पार्टिकल है, ठीक है। अल्फा पार्टिकल पता है ना क्या होता है, ये हीलियम पॉजिटिव चार्ज होता है ये। तो एक अल्फा पार्टिकल है, अब तो तुम कभी ये मतलब क्लियर है तुम्हें, एक अल्फा पार्टिकल है, <clears throat> सुनो सुनो सुनो, एक अल्फा पार्टिकल को मैंने वेस्ट से ना ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में छोड़ा। एक अल्फा पार्टिकल को मैंने वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में मैंने छोड़ दिया, मतलब वेलोसिटी दे दी। मैग्नेटिक फील्ड थी आपकी इनटू the plane, आपके मैग्नेटिक फील्ड थी इनटू the plane. जैसे आपकी ये है ना, मैंने ऐसे बना दिया कि आपका ये है आपकी directions, east west north south. आपके अल्फा पार्टिकल को मैंने क्या किया, इधर की तरफ छोड़ दिया। ये है मेरा अल्फा पार्टिकल। मैग्नेटिक फील्ड क्या है आपकी, आउटसाइड the plane कर लो, आउटसाइड the plane. ये है आपकी मैग्नेटिक फील्ड। बताओ चार्ज पार्टिकल कहाँ आएगा, चार्ज पार्टिकल कहाँ आएगा? सारे फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को लगाओ और करके बताओ। जब आप बड़े हो जाओगे ना, इसका भी पीछे की पूरी साइंस है, पूरी साइंस।
क्वेश्चन ये है ख्वाहिश, क्वेश्चन ये है, एक अल्फा पार्टिकल को ईस्ट से वेस्ट की तरफ मैंने छोड़ दिया, मतलब वेलोसिटी दे दी जिसके डायरेक्शन मैंने आपको दिखा दी। Magnetic field outside the plane है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे निकल रही है आपकी, ऐसे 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 ऐसे, अंदर से बाहर की तरफ। पूछ लिया अल्फा पार्टिकल के ऊपर फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगी, बताओ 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 फटाफट बताओ। एक लड़के ने तो आंसर कर दिया, नवनीत बता तो दिया क्वेश्चन। भाई कोई अल्फा पार्टिकल है, ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड आपकी <coughs> आउटसाइड the plane है। <coughs> बताओ, कृति ने कहा है नॉर्थ अपवर्ड, चलो देखते हैं। देखो अल्फा पार्टिकल क्या होता है आपका, positive charge particle. Fleming left hand के लिए लेफ्ट हैंड को खोल दो, खोल दिया, ठीक है, खोल दिया। फादर मदर चिल्ड्रन, ऐसे भी याद कर सकते हो, father mother children, force magnetic field current, force magnetic field current, father mother children, ठीक है, बाप बेटा, माँ बाप उसके बच्चा, ठीक है। अल्फा पार्टिकल कहाँ जा रहा है, इधर, ईस्ट से वेस्ट, करंट मतलब इधर है, कर दो इसको साइड, कर दिया मैंने करंट इधर, करंट इधर आ गया। अब मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, अभी अपनी फिंगर की कहाँ है, अपने हैंड के ऊपर है, लेकिन क्वेश्चन में कहाँ है, आउटसाइड, कर दिया। फोर्स कहाँ लग रहा है, अपवर्ड। क्या बात है भाई, कृति का आंसर करेक्ट है। ये नॉर्थ डायरेक्शन में इसके ऊपर फोर्स लगेगा, नॉर्थ डायरेक्शन में इसके ऊपर फोर्स लगेगा। ये चार्ज पार्टिकल आगे जाके नॉर्थ में जाएगा, नॉर्थ में जाएगा, साउथ से नॉर्थ जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर देखो ध्यान से, नॉर्थ जाएगा। ख्वाहिश, शा, शाबाश, कर लोगे ना ऐसे क्वेश्चन पेपर में आ जाएगा, कर लोगे पेपर में कल को ऐसा क्वेश्चन आ जाए, कर लोगे ना आराम से, कोई दिक्कत तो नहीं है, बड़े आराम से एंजॉय कर करके, ठीक है। कई बार क्या होगा, आपको ना कुछ ऐसे फंसाएंगे, कैसे फंसाएंगे सुनना मेरी बात। कई बार आपको कहेंगे एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन है, इसको मैंने मूव करा दिया इधर, इसको मैंने मूव करा दिया इधर, आगे जाके क्या हुआ, ये इलेक्ट्रॉन आपका ना आउटसाइड the plane आ गया, मतलब कि इलेक्ट्रॉन आपका छोड़ा मैंने west west to east direction, और आगे जाके क्या हुआ, इसने डायरेक्शन चेंज कर ली क्योंकि इसके ऊपर फोर्स लगा होगा, ठीक है, और ये कहाँ आ गया, आउटसाइड the plane, मतलब ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन है, इसको मैंने वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में छोड़ा, थोड़ी देर बाद क्या हुआ, ये आउटसाइड the plane आ गया ऐसे, तो मतलब कोई ना कोई इधर से फोर्स लगी है इसको, कोई ना कोई फोर्स लगी होगी तभी तो ये इधर आया है, है ना। अब क्वेश्चन पूछ लेगा कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कहाँ थी, उल्टा उल्टा, अभी तक मैं फोर्स पूछ रहा था ना, अभी वो थोड़ा फंसाएगा, अब वो उल्टा कर रहा है। उल्टा कैसे कि भाई मैंने तो इलेक्ट्रॉन को छोड़ दिया वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में, या फिर कई बार ऐसे कह देंगे एक्स डायरेक्शन में छोड़ दिया, वाई में मैग्नेटिक फील्ड है, कैसे भी कर लो, एक्स वाई एक्सिस में भी बना सकते हो उसी को, बनाने वाले के ऊपर है, लेकिन ऐसे बनाएगा, आसान आसान सा, मुश्किल नहीं बनाता कि भाई वेस्ट डायरेक्शन से मैंने ईस्ट डायरेक्शन में आपके इलेक्ट्रॉन को छोड़ दिया, ये आउटसाइड the plane आ गया, बताओ कि ना मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में थी। फिर कुछ नहीं करना, इलेक्ट्रॉन कहाँ छोड़ा, इधर छोड़ा, इलेक्ट्रॉन इधर छोड़ा, मतलब करंट कहाँ है, इधर है, करंट को अपने लेफ्ट हैंड को करंट इधर लेके आया, फोर्स कहाँ लगी, इस डायरेक्शन में, फोर्स कहाँ लगी, इस डायरेक्शन में, ले आए फोर्स को इधर, फोर्स को इधर ले आए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का करंट इधर है, फोर्स इधर लग रही है आगे जाके, तो मैग्नेटिक फील्ड कहाँ होगी, इनसाइड। तो मतलब इलेक्ट्रॉन वाले केस में मैग्नेटिक फील्ड कहाँ लग रही है, इलेक्ट्रॉन वाले केस में मैग्नेटिक फील्ड किधर लग रही है, कुछ नहीं करना आपको। <coughs> मैग्नेटिक फील्ड कहाँ लग रही है इलेक्ट्रॉन वाले केस में, डाउनवर्ड डाउनवर्ड डाउनवर्ड। तो I think अब आप कर लोगे। शाबाश कृति, देखा, देखो पहले क्या था, सिर्फ इस हाथ का खेल है, लेफ्ट हैंड का, वो कहते हैं ना मेरे तो बाएं हाथ का खेल है, बस बाएं हाथ का खेल है। जब भी देखो जैसे जैसे क्वेश्चन कहे वैसे वैसे उसको समझना है, लगाना है। अगर कहे कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन मेरा इस डायरेक्शन में जा रहा है, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में, जो बच्चा कह रहा है ना रिपीट करने के लिए, नवनीत सुन लो, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में मेरा इलेक्ट्रॉन जा रहा है, मतलब कि करंट कहाँ होगा इसका, लेफ्ट डायरेक्शन में, क्योंकि करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट होता है। तो ये देखो करंट इधर आ गया, ठीक है। अब मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पूछी है उसने, मतलब इस फिंगर के डायरेक्शन पूछी है, और उसने क्या कहा है कि मैग्नेटिक फील्ड में जाने के बाद वो आउट ऑफ the plane निकल आया, मतलब ऐसे बाहर निकल आया। तो मतलब कि अगर मेरा ये फिंगर ऐसे थी, ये फिंगर क्या करंट की ऐसे थी, मैग्नेटिक फील्ड अभी मेरी पूछी है उसने, फोर्स कहाँ लगी थी इसको, आउटसाइड the plane, तो फोर्स को आउटसाइड the plane लेके आया, करंट इधर था, तो मैग्नेटिक फील्ड किधर जा रही है, इनसाइड जा रही, मतलब नीचे की तरफ जा रही है, है ना। अगर ये ऐसे करके अंदर की तरफ निकल आता तो मैग्नेटिक फील्ड अपवर्ड हो जाती, खत्म। इतना सा आसान सा टॉपिक है, इतना सा आसान टॉपिक है। अब यही काम आपका क्या होता है, करंट कैरिंग कंडक्टर के लिए होता है। ये काम आपका क्या होता है, करंट कैरिंग कंडक्टर के लिए होता है, कुछ भी नहीं है। देखो टॉपिक ये होता है करंट कैरिंग कंडक्टर का। अगर मान लो कोई मैग्नेटिक फील्ड लगा दी, अगर मान लो कोई मैग्नेटिक फील्ड लगा दी, जैसे ये मैंने मैग्नेटिक फील्ड लगा रखी है, अंदर की तरफ जा रही है, वो गंदा सा डायग्राम बुक वाला करने की जरूरत नहीं है, बोर्ड की तैयारी करोगे तो कर लेना। अभी मेरे साथ फिजिक्स सीख रहे हो तो फिजिक्स में कोई जरूरत नहीं है। अगर आपकी कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे <laughs> मैंने मैग्नेटिक फील्ड बना दी, अगर मैंने कोई मैग्नेटिक फील्ड बना दी कुछ ऐसे कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपकी इनटू the plane है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपकी इनटू the plane है, ठीक है। अगर मैं इसके अंदर कोई एक रोड ले आऊं या करंट कैरिंग कंडक्टर को ले आऊं, ये मेरा कंडक्टर है, this is my conducting wire. Conducting wire कैसे कि इसमें ना करंट जा रहा है ऐसे आई, इसमें करंट जा रहा है ऐसे आई। अगर मैं कोई ऐसी वायर जो जिसमें हम इलेक्ट्रिसिटी करते थे ना, कोई ऐसी वायर जिसमें करंट जा रहा है, या कोई भी ऐसी कॉइल या कोई भी मतलब लगा लो सर्कुलर लूप जिसमें करंट जा रहा है, अगर मैंने उस करंट वाली वायर को अगर आपकी मैंने मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, ये ना वायर मूव करेगी अपने आप ही। मतलब कि एक ये वायर है, इसको क्या करो, करंट दे दो, इसको मैग्नेटिक फील्ड में ऐसे छोड़ दो, ये अपने आप ही मूव करेगी ऐसे ऐसे, किसी ने धक्का नहीं मारा इसको, अपने आप ही डांस कर रही है। क्यों? By nature, by nature, by physics, by science, ठीक है। कैसे पता चला? अरे अभी तो बताया, मैग्नेटिक फील्ड आपकी किसी भी चार्ज पार्टिकल के ऊपर क्या करती है, फोर्स लगाती है, बशर्ते चार्ज पार्टिकल को मूव होना बहुत जरूरी है। If your charge is not moving in a magnetic field, there is no force acting on that charge particle. अगर आपके कोई चार्ज पार्टिकल को आपने कोई वेलोसिटी ही नहीं दी, उसको कोई उसको कोई मूवमेंट ही नहीं दिया आपने, वो मैग्नेटिक फील्ड में पड़ा ही रहेगा। तो अभी मैंने क्या किया, चार्ज पार्टिकल को इसके अंदर कंडक्टर में मूव भी तो कराया है। अगर करंट कैरिंग वायर है, मतलब वायर में मैंने चार्ज को मूव ही मूव ही तो कराया है। तो करंट किधर है, इधर है। करंट किधर है, इधर है। करंट इधर है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन किधर है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर की तरफ है, कर दो। अब देखो करंट इधर, मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर, फोर्स कहां लग रहा है, इधर। मतलब कि ये रोड है ना अपने आप ही, जैसे इसको मैग्नेटिक फील्ड लाइन में मैंने छोड़ दिया करंट देके, ये इधर की तरफ मूव करेगी, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन आउटसाइड कर दोगे, इधर मूव करेगी। तो मतलब कोई करंट देना है वायर को, उसको सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड में छोड़ना है, अपने आप ही मूव करेगी, क्योंकि कोई भी चार्ज पार्टिकल आपका मैग्नेटिक फील्ड में फोर्स शो करता है। तो कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आ जाएगा, बताओ रोड किधर मूव करेगी करंट कैरिंग वायर की, तो ये क्वेश्चन आप कर लोगे। और इसी प्रिंसिपल के ऊपर आपकी इलेक्ट्रिक मोटर बेस है, इसी प्रिंसिपल के ऊपर आपकी इलेक्ट्रिक मोटर बेस है। ये कल कराऊंगा इलेक्ट्रिक मोटर, कल इलेक्ट्रिक मोटर और जनरेटर दोनों कराऊंगा, सारे आना, एक ही बारी में डिफरेंस क्लियर हो जाएगा, ऐसे अपने आप बना लोगे, बेसिक बातें मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक मोटर इसी प्रिंसिपल पे बेस है। कैसे लिखूं यार इसको, इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल भी यही है, इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल भी यही है।
ओके, अब क्लियर हो गया। अब एक बार बताओ, अभी आपके टॉपिक रह गए तीन, Faraday law of electromagnetic induction जो भी पढ़ाने वाला हूं, एक इलेक्ट्रिक मोटर, इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल, बस। अभी तक मैग्नेटिक फील्ड में कोई डाउट कुछ भी ऐसा हो, या ये कह दो कि सब सर मुंह पे याद है, अब सब कुछ मुंह मुंह पे याद है, हम फटाफट कर लेंगे। अब हर एक चीज आपको ऐसे याद रह जाएगी पिक्टोरियली, ये पिक्चर देखोगे सब कुछ अपने दिमाग में आ जाएगा, ये पिक्चर देखोगे माइंड में सब कुछ आ जाएगा। कहानियों में चैप्टर है, ये कहानियों में आपके। कृति कह रही है नो, समझ नहीं आया कृति, मजा नहीं आ रहा? कृति ने नो कह दिया, ओहो डिसअपॉइंटमेंट फॉर मी। अब थोड़ा सा इलेक्ट्रिक मोटर का बेसिक प्रिंसिपल पता लग गया, कल समझ आएगा कैसे इलेक्ट्रिक मोटर इस पे काम करती है। आज की वीडियो जरूर देखना, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूं, इलेक्ट्रिक जनरेटर का भी प्रिंसिपल बता देता हूं, ठीक है। इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल बताता हूं। देखो अब हम चैप्टर के आ रहे हैं फेज टू में। मैंने आपको कहा था ना दो फेज में काम करते हैं हम, तो हमारे यहाँ चैप्टर के फेज नंबर टू। <coughs> कल तक क्या था आपका electric current magnetic field produce कर रहा था, ठीक है। कहानी बताऊंगा अब अपना ना दस पंद्रह मिनट अपन ना बातें करेंगे, बातें मतलब समझेंगे फिजिक्स की। मैं आपको फैराडे की कहानी बताता हूँ, माइकल फैराडे सर की, क्योंकि ना टॉपिक अब जनरेटर और मोटर रह चुका है, वो भी होने नहीं वाला ऐसे पंद्रह बीस मिनट में, उसके लिए मेरे को फोटो वगैरह लानी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन इतने बाकी काम करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। ये कहानी है एक साइंटिस्ट, इंडियन साइंटिस्ट, इंडियन नहीं सॉरी सॉरी इंडियन नहीं, इंडियन नहीं है, मतलब इंडियंस के करीब है, इंडियंस के दिलों के करीब है सर माइकल फैराडे, ठीक है। तो माइकल फैराडे सर जो हैं उनकी कहानी बड़ी वो है। माइकल फैराडे सर जो थे ना, ये छोटे जब बच्चे थे, जब ये छोटे बच्चे थे, मेरे को पूरी कहानी तो नहीं पता, लेकिन जितने मेरे सर ने बताई थी मैं आपको बताता हूँ। ये बहुत पुअर फैमिली से थे। अब आप कहोगे सर भाई पुरानी घिसी पिटी, पुअर से फिर साइंटिस्ट बन गए। नहीं नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूँ। माइकल फैराडे सर बहुत पुअर थे, पढ़ने के लिए पैसे नहीं थे, ठीक है, इवन बुक्स भी नहीं खरीद सकते थे, ये ऐसे बंदे थे। पढ़ने का मन करता था इनका, ठीक है, लेकिन क्या था कि पैसे होते नहीं थे, फादर की हेल्प करनी पड़ती थी माइकल फैराडे सर को। तो क्या किया माइकल फैराडे सर सोचते थे कि भाई मैं कुछ ऐसा क्यों ना करूं कि जिससे मैं पढ़ाई भी कर सकूं और मम्मी पापा की है ना पैसे कमाने में हेल्प भी कर सकूं। माइकल फैराडे सर ने बचपन से ही अपने चाइल्डहुड में ही उन्होंने बुक बाइंडिंग का काम शुरू कर दिया था, बुक बाइंडिंग का, ठीक है, बुक बाइंडिंग का काम करते थे। अब क्या होता था, जो लोग बुक बाइंडिंग करवाने के लिए देखे जाते थे माइकल फैराडे सर के पास कि भाई मेरी बुक को बाइंड कर दियो, तो क्या होता था, जो डे तय होता था कि भाई मैं दो दिन बाद बुक लेके जाऊंगा, तो माइकल फैराडे ना कुछ टाइम बाद बुक दिया करते, एक दो दिन लेट दिया करते बुक, है ना। तो हर एक बंदे के साथ वैसे करता, कोई बंदा बुक देके जाता कि भाई दो दिन तक मेरे को बुक बाइंडिंग करके दे दियो, वो तीन दिन बाद देता था, ऐसे चार दिन बाद देता था। तो लोगों ने सोचा कि ये क्या है, मतलब ये लेट क्यों देता है सभी को, भाई किसी को दे तो दो मैटर करता है कि हाँ भाई एक दो स्टूडेंट मतलब एक दो लोगों को उसने लेट दे दी चलता है, हर एक बंदे को लेट देता है, ऐसा क्यों है। तो एक दिन जब उसके घर जाके सबने देखा कि क्या करता है ये बुक्स के साथ, तो पता लगा कि जब ये बुक बाइंडिंग करता है ना, तो बुक बाइंडिंग करने के बाद उसको एक ही दिन में पूरा पढ़ देता था, पूरी पूरी एक बुक को, क्योंकि भाई एक दिन का टाइम मिला उसके बाद तो बुक ले जाएगा बुक ओनर, वो एक बुक को एक दिन में, एक दो दिन में ऐसे निपटा दिया करते। ये थे माइकल फैराडे सर। फ्री में ही पूरे की पूरी पढ़ाई कर ली इन्होंने, ऐसे ही बुक बाइंडिंग करी, जिसकी बुक आई एक दिन लेट बोल के पूरी की पूरी रात को बुक पढ़ दी, दो दिन लेट बोल के पूरी की पूरी बुक रात को पढ़ दी। देख लो अब, that was scientist. इनके साथ ही एक साइंटिस्ट और भी हैं जिनका नाम है निकोला टेस्ला। उनका नाम बहुत कम लिया जाता है, लेकिन वो भी इन्हीं कैटेगरी में आते थे। उनका ब्रेन बहुत शार्प था, निकोला टेस्ला सर का ब्रेन बहुत शार्प था। माइकल फैराडे सर अपनी जैसे बंदे थे नॉर्मल, लेकिन पढ़ाई की जो जो होती है ना मोटिवेशन, वो देखो क्या थी।
तो एक दिन क्या हुआ, जब वो बड़े हुए, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म पे ही उनको फेवरेट सब्जेक्ट था, उन्हीं पे वो काम कर रहे थे। तो एक दिन क्या हुआ, वो सोच रहे थे कि यार इलेक्ट्रिक करंट से आपकी मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, है ना, जिसके लिए इलेक्ट्रिक करंट बनाने के लिए क्या करते थे, सेल या बैटरी, सेल या बैटरी, सेल या बैटरी, सेल या बैटरी। उन्होंने सोचा यार आने वाले टाइम में सेल या बैटरी तो खत्म हो जाएंगी, क्योंकि जो मटेरियल यूज होता है सेल या बैटरी बनाने के लिए वो तो खत्म होने लग जाएगा, कोयल से ऐसे, मरकरी से ऐसे, ये तो खत्म होने लग जाएंगे। कोई ऐसा वे भी है कि मैग्नेटिक फील्ड से करंट बन जाए। एक दिन बैठे, काफी टाइम उन्होंने ट्राई किया, कोई ऐसा मेथड ही नहीं मिला कि मैग्नेटिक फील्ड से करंट बनाए। क्यों भाई, मैग्नेटिक फील्ड कहां से आएगी फिर? क्योंकि करंट से तो मैग्नेटिक फील्ड बनती है, समझ रहे हो, करंट से ही तो मैग्नेटिक फील्ड बनती है, तो मैग्नेटिक फील्ड कहां से लाओगे जिससे वापस करंट बनाओ? तो कंफ्यूजन थी तगड़ी। तो एक दिन क्या हुआ, उनके ना लैब में ना ऐसे कोयल्स पड़ी थी, कोयल्स, ठीक है, ऐसे ना कोयल करंट कैरिंग कंडक्टर की ना, करंट की कंडक्टर की सॉरी सॉरी कंडक्टर की आपकी क्या थी, लूप पड़े थे, कंडक्टर के ऐसे लूप पड़े थे, कंडक्टर करंट जो वायर होती है ना, ऐसे ऐसे लूप बना रखा था उसका। अब क्या हुआ, एक दिन वो लैब में बैठे, वे मतलब कि ना डिसअपॉइंट होके कि यार कोई ऐसा मेथड ही नहीं मिल रहा कि मैग्नेटिक फील्ड से करंट बनाया जा सके, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड के लिए खुद करंट चाहिए। फिर उन्होंने एक दिन देखा, एक दिन क्या किया, ये कोयल पड़ी थी, गुस्से में उन्होंने ना, गुस्से में क्या किया, ऐसे ना मैग्नेट को फेंक दिया। ऐसे गुस्से में नहीं फेंकते अपन, गुस्सा आता है कि भाई कुछ हो ही नहीं रहा, उसने क्या किया, ऐसे मैग्नेट को फेंक दिया। और कुदरती क्या हुआ, बाय नेचर लगा लो या उनकी किस्मत लगा लो, कुछ भी लगा लो, वो मैग्नेट है ना इस लूप में ना, ये जो लूप दिख रहा है आपको करंट कैरिंग लूप में, ऐसे करके निकल गई, ऐसे करके निकल गई। अब किस्मत की बात क्या थी, इस इस जो आपकी इस करंट कैरिंग लूप में नीचे लगा हुआ था गैल्वेनोमीटर, इस करंट कैरिंग वायर के नीचे लगा हुआ था गैल्वेनोमीटर। ये समझाऊंगा गैल्वेनोमीटर क्या होता है, कैसे काम करता है थोड़ी देर में, लेकिन इसको समझो। नीचे लगा हुआ था गैल्वेनोमीटर। तो गैल्वेनोमीटर के बारे में बता देता हूं। गैल्वेनोमीटर क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस होता है, ठीक है, गैल्वेनोमीटर क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस होता है जो सिर्फ सर्किट में ये बताता है कि करंट है कि नहीं है, और अगर करंट है तो किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। इसका इससे कोई मीनिंग नहीं है कि ये गैल्वेनोमीटर आपको ये बताता है कि करंट है तो कितना है, वो आपको एमीटर बताता है। ये बात याद रखना, एमीटर अमाउंट बताता है कि करंट एक सर्किट में कितना है। गैल्वेनोमीटर सिर्फ और सिर्फ ये बताता है कि करंट है कि नहीं है, और अगर करंट है तो किस डायरेक्शन में है। तो दोनों के मीटर अगर मैं आपको दिखाऊंगा ना तो कुछ ऐसे होते हैं कि ये देखो, ये गैल्वेनोमीटर का मीटर है, ये आपका एमीटर का मीटर है, ठीक है। तो एमीटर का जो मीटर है ना उसका जीरो वाला पॉइंट यहाँ होता है, फिर उसके बाद one ampere, two ampere, three ampere कुछ करके ये सुई आगे बढ़ती है। और गैल्वेनोमीटर में कोई भी ऐसी अमाउंट नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ जीरो यहाँ होता है, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव। मतलब कि करंट अगर गैल्वेनोमीटर में करंट राइट साइड जा रहा है, मतलब इधर राइट में जा रहा है, तो करंट आपके गैल्वेनोमीटर में ऐसे शो कर देगा। अगर गैल्वेनोमीटर में छोटा सा भी करंट है इधर शो हो जाएगा। और एमीटर आपके अमाउंट बताते हैं कि करंट है तो एक एम्पेयर है कि दो एम्पेयर है कि तीन एम्पेयर है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर में कभी भी अमाउंट नहीं पता चलती। गैल्वेनोमीटर में आप ये बता सकते हो कि स्मॉल से स्मॉल करंट भी की सर्किट में है कि नहीं है, स्मॉल से स्मॉल अमाउंट का भी। लेकिन एमीटर में बड़े अमाउंट का करंट आप मेजर कर सकते हो विद वैल्यू की कितना है। अब दोनों अपनी जगह अपनी जगह बेस्ट होते हैं, ये दोनों अपनी अपनी जगह बेस्ट है। Ammeter tell you tells you the amount, कितनी अमाउंट में करंट है। इसकी जीरो यहां से स्टार्ट होती है और पॉजिटिव में स्केल चलता है, नेगेटिव में नहीं चलता। गैल्वेनोमीटर का स्केल ऐसा है, माइनस से पॉजिटिव की तरफ, बीच में जीरो होती है। अगर करंट इस डायरेक्शन में है तो इधर इधर, वरना इधर, ऐसे ऐसे करके बस ये बताता है कि गैल्वेनोमीटर की करंट है कि नहीं है, ठीक है। तो galvanometer is a device that is used to detect electric current in a circuit and ammeter is a device that is used to measure the electric current in a circuit. Okay, तो गैल्वेनोमीटर और एमीटर को हम समझ चुके। अब सुनो क्या हुआ। तो एक दिन क्या हुआ, उन्होंने गुस्से से गुस्से से लैब में क्या किया, मैग्नेट को उठाया, मतलब गुस्से से मैग्नेट पड़ी थी, गुस्से से उन्होंने फेंक दी, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म में काम करा करते तो मैग्नेट तो ऐसे पड़ी रहा करते उनके पास। उन्होंने मैग्नेट को ऐसे फेंक दिया और मैग्नेट क्या हुआ, कुदरती ऐसे लूप से पास होके निकल गई। वो मैग्नेट क्या हुआ, आपकी ऐसे एक सर्किट के लूप से निकल गई, सर करंट ये कंडक्टर की लूप थी, इससे पास होकर निकल गई। चमत्कार हो गया। चमत्कार क्या हुआ, मिरेकल, कि जैसे ही इसने मैग्नेट फेंकी, आपकी यहाँ पे ना गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन होगी, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो गई। अब पहले तो वो खुद हैरान कि यार एक बात बताओ, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन का मतलब इस कर, इस कोयल में करंट है। अब वो कहे कि मेरा तो गैल्वेनोमीटर खराब हो गया, क्योंकि भाई मैग्नेट फेंकने से थोड़ी ना आपका करंट पैदा होने वाला था। तो वो सोचने लग गया कि यार ये हुआ क्या, हुआ क्या, मतलब मैंने तो मैग्नेट फेंक दी, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ गई। उसने सोचा गैल्वेनोमीटर ही खराब है, इसने क्या किया, गैल्वेनोमीटर को हटा दिया, दूसरा गैल्वेनोमीटर ले आया दुकान से जाके, दूसरा लेके आया, फिर इसने मैग्नेट फेंक दी, फिर डिफ्लेक्शन आने लगी, ऐसे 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 ऐसे। फिर वो सोचा यार चक्कर क्या है। फिर उसने क्या किया, एक मैग्नेट को लिया, इधर इसके पास जाके खड़ा करके रोक दिया, ऐसे रोक दिया।
मैग्नेट इसके कोयल के पास जाके, मतलब ये कोयल है ना, इसके अंदर मैग्नेट को जाके ऐसे रोक दिया। ठीक है भाई, रोक दिया, हाँ जी। अब क्या हुआ, गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आई, मतलब कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं है। इसका मतलब क्या है, करंट नहीं है इस कोयल के अंदर, है ना, क्योंकि कोयल इसके साथ कनेक्ट है गैल्वेनोमीटर। अब वो कहे कि यार वहम हुआ होगा, वहम मतलब कैसे, मैंने मैग्नेट फेंक दी, कब कभी ना किसी ने झटका मारा होगा गैल्वेनोमीटर को, इसलिए इसकी नीडल हिल गई। फिर क्या हुआ, कुदरती उन्होंने एक्सपेरिमेंट को छोड़ दिया कि भाई खराब ही एपरेटस मेरा। फिर एक दिन क्या हुआ, फिर से उन्होंने मैग्नेट फेंक दिया, फिर से डिफ्लेक्शन आ गई, फिर से डिफ्लेक्शन आ गई। फिर उन्होंने क्या किया, मैग्नेट को जाके ऐसे खड़ा करके रोक दिया। अब वो कहे यार चक्कर क्या है। फिर उनके दिमाग में आया कि एक बार मैं मैग्नेट को रोक के देखता हूँ कोयल के पास, कुछ भी नहीं हुआ, गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं आई। फिर उन्होंने क्या किया, अब की बार मैग्नेटिक मैग्नेट जो है ना कि मैग्नेट बार मैग्नेट, उन्होंने इसको ऐसे ऐसे करके अंदर बाहर मोशन स्टार्ट कर दी, अंदर बाहर मोशन स्टार्ट कर दी। और जैसे ही अंदर बाहर कांस्टेंट मोशन करते रहे करते रहे करते रहे, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आती रही आती रही आती रही। मतलब कि उन्हें यह पता चला कि मैं मैग्नेटिक फील्ड से करंट बना सकता हूं, लेकिन कंडीशन ये है कि जो मेरी मैग्नेटिक फील्ड है ना, ये लगातार बदलती रहनी चाहिए, ये लगातार बदलती रहनी चाहिए। कैसे बदलती रहनी चाहिए, देखो दिखाता हूं। उन्होंने देखा कि ना अगर आपका कोई बार मैग्नेट, अगर आपकी कोई बार मैग्नेट, जैसे ये मैंने बनाई बार मैग्नेट, ठीक है, जिसका नॉर्थ पोल इधर है, साउथ पोल इधर है, इसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसी थी, ऐसे ऐसे निकल रही थी, है ना, मैग्नेटिक फील्ड लाइन तो ऐसे ऐसे निकल रही थी इसकी। अब एक बात बताओ, सुनो मेरी बात, ऐसे लूप बन रहे थे, ऐसे लूप बन रहे थे, है ना, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन थी इसकी। अब एक बात बताओ, जब ये मैग्नेट बार मैग्नेट पास थी तो चार मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर की तरफ जा रही है। देखो ब्रॉडनेस जो है, जो मैंने कहा था, एक तो ब्रॉडनेस है, एक है क्लोजनेस। जहां लाइन क्लोज होती है मैग्नेटिक फील्ड की, वहां क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड की अमाउंट ज्यादा होती है। तो देखो ये मैग्नेट इसके पास है, तो ये देखो ये जो क्राउडनेस है, जो क्लोजनेस है, ये आपके कॉइल के पास है। जैसे ये बार मैग्नेट दूर होगी, ये फुहारा बड़ा हो जाएगा। फुहारा मतलब आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि जो फ्लो है, जो डाइवर्जेंस है, जो ये ऐसे लाइंस निकल रही हैं, ये ना जब ये ये बार मैग्नेट पीछे की तरफ आ जाती तब ये लाइन ऐसे खुली खुली हो जाती है ना, मैग्नेटिक फील्ड कम हो जाती है ना। मतलब कि अगर आपके मैग्नेटिक फील्ड कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा, या फिर आपका जो बार मैग्नेट है उसकी अगर मोशन हो रही है लगातार, तभी आपका इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होगा।
और इसी से ही उन्होंने एक सिद्धांत बना दिया, that is called Faraday law of electromagnetic induction. Faraday ने इसकी खोज की थी, that is Faraday law of electromagnetic induction, कि आप electric E M F, electromotive force या फिर इलेक्ट्रिक करंट आप प्रोड्यूस कर सकते हो। किस कंडीशन ये है कि there is relative motion between the conductor and the source of magnetic field. कि जो मैग्नेट जो फील्ड है ना, मैग्नेटिक फील्ड है और जो कंडक्टर है, इनके बीच में लगातार मोशन होते रहना चाहिए। अगर मोशन नहीं हुआ तो करंट भी प्रोड्यूस नहीं होगा। तो यहां से फैराडे ने आपकी खोज कर दी कि मैग्नेटिक फील्ड से भी आप करंट बना सकते हो। ठीक है, now I think आप सभी को कोई डाउट नहीं होगा क्या था Faraday law of electromagnetic induction. और इसी प्रिंसिपल पे आपका बेस है इलेक्ट्रिक जनरेटर। अब ये मैंने बेसिक प्रिंसिपल इलेक्ट्रिक मोटर और जनरेटर के दोनों के बता दिए। कल देखना इतना मजा आएगा, जनरेटर आप कभी लाइफ टाइम में नहीं भूल पाओगे, ना जनरेटर ना इलेक्ट्रिक मोटर, कभी भी लाइफ टाइम नहीं भूलोगे, और बल्कि अपने छोटे भाई बहनों को पढ़ाओ भी, ठीक है, तो ये है इलेक्ट्रिक जनरेटर का बेसिक प्रिंसिपल। <clears throat> Clear? बाकी बात इसके बाद कल करेंगे, ठीक है। अभी किसी को बताओ कोई डाउट? अब कहानी में सबको क्लियर हो गया ये क्या कहानी थी, और ये रियल की कहानी है भाई, कोई ये मत सोचना सर ने तो बना के बता दी, ये रियल की कहानी है। हम प्लस टू में थे ना तब भी कहानी ये पढ़ा करते थे। हमारे ना प्लस टू में ये पूरा चैप्टर होता है। वैसे तो ग्रेजुएशन में भी पूरा टॉपिक है, पूरी बुक है इसके ऊपर, ग्रेजुएशन में भी इसके ऊपर बुक आते है। तो कहानी मन मन से नहीं बनाई हुई मैंने, ये रियल कहानी है, रियल स्टोरी है। तो अब बताओ मजा आ गया सभी को? तो माइकल फैराडे सर से कौन कौन मोटिवेट हो गया? एक दिन में पूरी की पूरी बुक, हमसे दो पेज नहीं पढ़े जाते सर, आप पूरी पूरी बुक कह रहे हो, है ना। तो कल देखना मैं दो फोटो लेके आऊंगा आपके लिए, एक इलेक्ट्रिक जनरेटर की, एक इलेक्ट्रिक मोटर की। एन सी ई आर टी वाली ही होगी, यूं क्लियर हो जाएगा यूं। ख्वाहिश का कोई डाउट नहीं है? कृति, नवनीत, नवनीत, कृति, रमन, मासूम, प्रवीण, अभिमन्यु, बताओ फिर क्लास को करें ओवर।
बता दो बच्चों। चलो ठीक है भाई, क्लियर है। क्लास को करते हैं ओवर। कल करेंगे इलेक्ट्रिक मोटर एंड जनरेटर, आपके हो जाएंगे दो चैप्टर फिजिक्स के ओवर। ठीक है, फीडबैक के लिए बता देना, कमेंट बता देना, कमेंट कर देना, या फिर मेरे को बता देना, या फिर सर को बता देना, ठीक है, so that I can improve myself. तब तक के लिए thank you very much.